Hello friends, job career India के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Union Public Service Commission की न्यू Recruitment Notification के बारे में। इसका Notification जारी हो चुका है, तो इस वीडियो में हम इसकी ही डिटेल्स को कवर करने वाले हैं। जानेंगे कि ये जो Notification जारी हुआ ये किन पदों के लिए जारी हुआ है, कौन कौन यहाँ पर अप्लाई कर सकता है, साथ ही इसके फॉर्म फिलअप प्रोसेस के बारे में भी हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखते रहिए और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसे ही अपडेट्स आपको देखने के लिए मिलती रहेंगे। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं Union Public Service Commission की ये ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर आपको इसके अपडेट्स देखने के लिए मिल जाती है। ये इसका ऑफिशियल Notification है जो जारी हुआ है। इसका जो Notification जारी हुआ वो 21/12/2022 को जारी हुआ। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस पीडीएफ में आपको सारी डिटेल्स देखने के लिए मिल जाती है, जैसे कि इस फॉर्म को आपको कैसे फिल करना है, अप्लाई करना है, मॉडिफिकेशन, एग्जाम से रिलेटेड बहुत सारी चीजें यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलती हैं इस वैकेंसी से जुड़ी हुई। तो फॉर्म फिल करने से पहले आप इसकी गाइडलाइंस को अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इस पीडीएफ को एक बार अच्छे से चेकआउट कर लीजिएगा इसकी Notification को। इसके बाद इस फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा। यहाँ पर आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ पर अप्लाई करने के लिए आपकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। अब बात करते हैं इस पीडीएफ को आप कैसे डाउनलोड करके चेकआउट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको जाना होगा गूगल पे और सर्च करना होगा आपको Job Career India dot com. जैसे ही आप Job Career India dot com search करते हैं, आप Job Career India के होम पेज पर पहुंच जाते हैं। होम पेज पर आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं और भी आपको लेटेस्ट वैकेंसी देखने के लिए मिल जाती है। इसके बाद आपको लेटेस्ट job वाले सेक्शन पर आना है। यहाँ आपको UPSC CDS Recruitment 2023 वाली पोस्ट पर क्लिक करना है। इस पोस्ट पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं आप इसकी फुल डिटेल्स वाली पोस्ट पर पहुंच जाते हैं। यहाँ आपको UPSC CDS से जुड़ी हुई सारी डिटेल्स देखने के लिए मिल जाती है। साथ ही पीडीएफ को डाउनलोड करने की लिंक, इस फॉर्म को अप्लाई करने की लिंक और इसके ऑफिशियल वेबसाइट की भी लिंक आपको यहाँ से मिल जाती है। बात करेंगे किन पदों के लिए वैकेंसी जारी हुई है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंडियन मिलिट्री अकेडमी के लिए पोस्ट है, यहाँ पर Indian Naval Academy है, Air Force Academy और भी बहुत सारी वैकेंसी है यहाँ पर। अगर आप इंडियन मिलिट्री अकेडमी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं फॉर्म तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप Indian Naval Academy के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो भी आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एयरफोर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप जरूर इस फॉर्म को अप्लाई कीजिए। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो टोटल 341 है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। लोकेशन इंडिया, ऑल इंडिया से आप इसको फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि ऑल इंडिया से यहाँ पर आवेदन मांगे गए हैं। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स देखने के लिए मिल जाती हैं, यानी कि इस फॉर्म को आप कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं। इस फॉर्म को जो अप्लाई करने की डेट है वो 21 दिसंबर 2022 है और इसकी जो लास्ट डेट है वो 10 जनवरी 2023 है, यानी कि 21 दिसंबर से लेकर 10 जनवरी 2023 तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो एग्जाम होगा वो आपका 16 अप्रैल को होगा। फॉर्म भी आपको अप्लाई करना होगा और इसका एग्जाम आपका अप्रैल में होगा। तब तक आप इसके प्रिपरेशन अच्छे से कर सकते हैं एग्जाम की। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको एप्लीकेशन फीस देखने के लिए मिल जाती है। इस वैकेंसी के लिए जो एप्लीकेशन फीस है वो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए दो सौ रुपए है। एससी एसटी के लिए यहाँ पर और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए कोई भी एप्लीकेशन फीस यहाँ पर नहीं है। यानी कि जो फीस यहाँ पर पे करना है वो सिर्फ और सिर्फ जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में जो कैंडिडेट्स बिलोंग करते हैं उन्हें यहाँ पर सिर्फ एप्लीकेशन फी पे करनी है, वो भी दो सौ रुपए। इसे आपको ऑनलाइन पे करना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर age limit देखने के लिए मिल जाती है जो कि पोस्ट वाइज है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आप इंडियन मिलिट्री अकेडमी के लिए अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर जो age limit है वो दो एक दो हजार से लेकर एक एक दो हजार पाँच तक काउंट की जाएगी। इंडियन नेवल अकेडमी के लिए अगर आप अप्लाई करेंगे तो भी दो एक दो हजार से लेकर एक एक दो हजार पाँच तक काउंट होगी। Air Force Academy के लिए भी यहाँ पर आप देख सकते हैं, Air Force Academy हैदराबाद के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो भी आपकी जो age limit है वो दो एक दो हजार से लेकर एक एक दो हजार चार के बीच की होनी चाहिए। इसके बाद ऑफिसर ट्रेनिंग अकेडमी के लिए अप्लाई करते हैं तो जो आपकी age limit है वो दो एक उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर एक एक दो हजार पाँच के बीच की आपकी जो जन्म तिथि है वो होनी चाहिए। ऑफिसर ट्रेनिंग अकेडमी के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो जो आपकी age limit है, जो आपका जन्म है वो दो एक उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद और एक एक दो हजार पाँच के पहले होना चाहिए। अगर आपने दो एक उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद और एक एक दो हजार पाँच से पहले जन्म लिया है तो आप यहाँ पर अप्लाई करने के लिए अप्लीकेबल होंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर सैलरी देखने के लिए मिल जाती है। UPSC CDS के लिए जो आपकी सैलरी अलॉट हुई है वो छप्पन हजार एक सौ रुपए से लेकर एक लाख सतहत्तर हजार पाँच सौ रुपए पर मंथ सैलरी आपकी रहने वाली है। इसके बाद यहाँ पर आपको वैकेंसी डिटेल्स भी देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ पर आप पोस्ट वाइज वैकेंसी देख सकते हैं। इंडियन मिलिट्री अकेडमी के लिए जो वैकेंसी है वो सौ है। इंडियन नेवल अकेडमी के लिए बाईस है। Air Force Academy के लिए बत्तीस वैकेंसी है। ऑफिसर्स ट्रेनिंग अकेडमी के लिए एक सौ सत्तर वैकेंसी है। ऑफिसर्स ट्रेनिंग अकेडमी यानी कि फीमेल कैंडिडेट्स के लिए सत्रह वैकेंसी है। टोटल तीन सौ इकतालीस वैकेंसी यहाँ पर देखने को मिल रही है। इसके बाद क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन भी देखने के लिए मिल जाती है। फ्रेंड्स, इंडियन मिलिट्री अकेडमी पर अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं इस पोस्ट के लिए तो इंडियन मिलिट्री अकेडमी की पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए। अगर आपने बैचलर पास आउट किया है, बैचलर डिग्री आपके पास है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इंडियन नेवल अकेडमी पर अप्लाई करने के लिए जो आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, अगर आपके पास इंजीनियरिंग की डिग्री है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए, इस पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए। इसके बाद एयरफोर्स एकेडमी की पोस्ट पर अगर आप अप्लाई करते हैं तो इस पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए जो आपकी क्वालिफिकेशन है वो टेंथ और ट्वेल्थ पास आउट है फिजिक्स और मैथ से, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ऑफिसर्स ट्रेनिंग अकेडमी की पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए जो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए है उसके लिए बैचलर डिग्री रिक्वायर्ड है। अगर आपने बैचलर किया हुआ, आपके पास डिग्री है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, एक बार वापस क्वालिफिकेशन को देख लेते हैं शॉर्टली। यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आप इंडियन मिलिट्री अकेडमी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास बैचलर की डिग्री होनी चाहिए। अगर आप इंडियन नेवल अकेडमी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास इंजीनियरिंग की डिग्री होनी चाहिए। और अगर आप एयरफोर्स अकेडमी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका ट्वेल्थ कंप्लीट होना चाहिए फिजिक्स और मैथ से। अगर आपने फिजिक्स और मैथ सब्जेक्ट से ट्वेल्थ पास आउट की है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं।
इसके बाद ऑफिसर्स ट्रेनिंग अकेडमी जो कि फीमेल्स कैंडिडेट्स के लिए है, यहाँ पर अगर अप्लाई करना चाहती हैं तो इसके लिए आपके पास बैचलर की डिग्री होनी चाहिए, तो ही यहाँ पर आप अप्लाई करने के लिए अप्लीकेबल होंगी। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पर जो आपका सिलेक्शन होने वाला है, सबसे पहले आपका एक रिटर्न एग्जाम होगा, उसके बाद एसएसबी टेस्ट, उसके बाद एसएसबी टेस्ट होगा आपका, पर्सनालिटी टेस्ट होगा, इंटरव्यू लिया जाएगा आपका, इसके बाद आपका एक मेडिकल एग्जाम होगा। इसके बाद आपका नाम मेरिट लिस्ट पे जब आ जाता है तभी आपका यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है। यहाँ पर आप सिलेक्शन प्रोसेस को चेकआउट कर सकते हैं। इसके बाद सम यूजफुल इंपॉर्टेंस लिंक्स पे आपको फॉर्म अप्लाई करने की लिंक मिल जाती है। आप Apply Online फॉर्म वाली लिंक पर क्लिक करके इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। डाउनलोड ऑफिशियल Notification वाली लिंक पर जब आप क्लिक करते हैं तो इस लिंक पर क्लिक करके आप इसकी पीडीएफ पर पहुंच जाते हैं और इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आपको ऑफिशियल Notification वाली लिंक पर क्लिक करना होगा। इसके बाद ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक आपको यहाँ पर मिल जाती है, आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को भी यहाँ से जाकर चेकआउट कर सकते हैं। आशा करते हैं फ्रेंड्स आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगी कमेंट्स करके बताइए और इस वैकेंसी से जुड़ी हुई अगर आपके पास कोई क्वेरी है या फिर कोई सजेशन है आपके पास तो आप कमेंट्स में जरूर बताइए। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।